हाई दोस्तों साइज यह राज किस वीडियो में हम रिव्यू करने वाले हैं लेटेस्ट एंडरोइट 12L डर्फीस 2S रोम का हमारे Poco F1 डिवाइस पे वीडियो जो है पुरा एंड तक के देखना रॉम बहुत ज़्यादा स्मूथ होगी यहाँ पर हम कस्टम करनल यूज में लेने वाले हैं और यहाँ पर सारी चीज़े जो है मैं डीटेल में कवर करने वाला हूँ क्या कस्टमाइज़ेशन रहेगा, क्या बैटरी वैक अप रहेगी, परफॉर्मेंस का क्या हाल है सारी चीज़े डीटेल में होगी इंस्टालेशन प्रोसेस के साथ लेकिन उसे पहले चैनल पर अगर नए आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो तो सबसे बेले बात करें रॉम की चलते हैं सेटिंग्स में बात करते हैं अबाट सेक्षन की तो रॉम जो है ना अंड्रोइड 12 पे रन कर रहा है ठीक है लेटेस्ट सिकूरिटी पैच है एपरिल का और यहाँ पर जो करनल देखने को मिलता है वो पफ का यहाँ पर करनल देख हो कि अगर बात करें सेफटी नेट की तो जो सेफटी नेट है वो बाइडिफॉल्ट पास देखने को मिलता है जैसी कि आप देख पर हो मतलब बैंकिंग अप्स वगर आराम से यूज में ले सकते हैं और बात करूँ जी केम की तो जी केम बहुत अच्छे से वर्क कर रहा है जैसे कि आप देख पर हो लगभग लगभग बहुत मोर्स टॉप दो मोर्स अच्छे से वर्क कर रही हैं 4K 60 अपएस तक के वीडियो रिकॉर्डिंग वगरे हाँ पर हम कर सकते हैं देन उसके बाद अगर बात करें यहाँ पर सीलने के स्टेटस की तो वो इनफोर्सिंग द जैसे कि आप देख पार हो गूगल फीड काफी अच्छे से वर्क कर रहा है और यहाँ पर जो हे गूगल हो की गूगल है वो भी काफी अच्छे से वर्क कर रहा है और लॉक स्क्रीन पर भी जैसी देख पार हो काफी सही रिस्पॉन्स है कोई दिक्कत नहीं है देन अगर ब गूगल लेंस में वगरे यूज में ले सकते हो clear all वगेरा सब कुछ मिल जाता है ठीक है अगर यहाँ पर अगर बात करें कॉलिंग की तो यहाँ पर कॉलिंग चेक रहा देता हूं तो यहाँ पर कॉल रिकॉर्डिंग का उप्शन है कि नहीं एक बार देख लेते हैं तो जैसे एक चीज डीटेल में तो सबसे बहले हम चलते हैं network section में तो यहाँ पर जो prefer network है वो 4G only कर सकते हैं ठीक है अगर बात करें कुछ और options की तो यहाँ पर हम चलते हैं back और यहाँ पर हम apps वाले option में जाएंगे तो यहाँ पर जो launcher देखने को मिलेगा और डर्प को launcher है और इसमें customization काफी है जैसी कि यहाँ पर icon size font size adjust कर सकते हैं home screen में layout को lock कर सकते हैं ठीक है double tap to sleep ठीक है और यहाँ पर google search bar यह चीजे जो है आपको देखने को मिलेगी then themed icons वाला option जो है आपको separately भी मिलेगा इसमें भी मिलेगा ठीक है then उसके बाद बात करें कुछ और options की तो यहाँ पर हम चलते हैं again apps वाले option में ही तो यहाँ पर यह कुछ चीजे देखने को मिलती है अगर मैं बात करूँ एक बर app drawer यहाँ पर तो कुछ नहीं मिस लिनी जिसमें देखते हैं तो यहाँ पर hide apps वाला section यहाँ पर देखने को मिल जाता है तो यह एक interesting option बन जाता है यहाँ पर हम hide कर सक साउंड की बात करों तो यहाँ पर increase ring volume यह चीज देखने को मिलेगी start volume वगेरा और volume पैनल जो है वो left वगेरा कर सकते हैं then अगर अगर नीचे चलेंगे न तो यहाँ पर एक चीज है smart pause ठीक है pause ठीक है तो यह चीज यहाँ पर देखने को मिलेगी then यहाँ पर और नीचे चल मिलेगा display की बात करूं live display की तो यहाँ पर आपको जो color profile हो set कर पाऊगे plus यहाँ पर जो night light वाला जो option है वो display mode मतलब इसके अंदर मिलेगा आपको ठीक है न तो यहाँ पर color temperature वगरा जो है वो set कर सकता है दन उसके बाद आपको आखो को कोई problem ना हो ऐसे आप अपना set कर आउंगा तो अब ambient display देख पर हो always should time and input काफी अच्छे से work कर रहा है then यहाँ पर हम चलते हैं back और बात करते हैं कुछ और options की तो dark theme भी काफी सही यहाँ पर work कर रहा है अगर यहाँ पर यह option बंद रखो तो बेटर रहेगा allow window blur वाला ठीक है then यहाँ पर colors वाले option में natural saturated जो कोई दिक्कत नहीं है इसमें then उसके बाद हम आ जाते हैं back और कुछ और चीज़े भी हाँ पर हम चेक कर लेते हैं तो यहाँ पर हम चलते हैं wallpaper and style में तो यहाँ पर वालपेपर सवागेर कुछ देखने को मिलीगी themed icons यहाँ से यूज में ले सकते हैं जैसे कि आप देख पर ह होता है तो इसमें तो काफी दिये हैं upset कर पाऊगे then यहाँ पर fingerprint face unlock सारी चीज़े काफी अच्छे से work कर रही है app lock का भी support है ठीक है यहाँ पर जो face unlock है वो IR face unlock है तो यहाँ पर काफी instant unlocking वगेरा देखने को मिलेगा और यहाँ पर एक extra option auto reboot वाला यह option मिलेगा आप अपने phone को reboot करवा सकते हो एक गंटे बाद ऐसा वगेरा ठीक है काफी timing दिये हैं अगर बात करो system की तो यहाँ पर gestures में navigation keys या फिर gestures use में ले सकते हैं then यहाँ पर three finger screenshot वगेरा यूज में ले सकते हैं तो यह देखिए काफी सही work कर रहा है delete और यहाँ पर google lens का भी option है then यहाँ पर tap to sleep बूल रहा हूं है और भी काफी सारी चीज़ें मिल जाती है volume वेक वगर मिलेगा दन यहाँ पर swipe volume rocker orientation यहाँ एक चीज़ यहाँ एक स्टा मिलेगी keyboard cursor control है then disable power menu on lock screen है then advance restart है quick torch भी देख लेते हैं एक बार ओके जैसे आप देख पर हो quick torch भी काफी साही work कर रहा है then यहाँ पर यही कुछ था यहाँ पर normal चीज़ें ठीक है यहाँ पर updater है अब बात करते हैं सबसे बड़े main customization की तो हम चलते हैं derp space में तो यहाँ पर customization का भंडार है तो battery setting में जाएंगे तो यहाँ पर battery style battery percent जो है वो दिये हैं और बात करें हाँ पर clock and date की तो यहाँ पर AM, PM, seconds वगरे यह चीज़े आपको पता ही है इसे सेट कर सकते हैं status bar item में जो रखना है वो रख सकते हैं बाकी disable कर सकते हो traffic indicator का support है यहाँ पर जो है आप network indicator वगरे enable में ले सकते हो then उसके बात कर यहाँ पर मिसलीनी जिसकी तो derpist का logo आपको पसंद हो तो लगा सकते हो colored icons का support है तो यहाँ पर यह वाला option आप enable में ले सकते हो ठीके दन बैटरी जो होता है Bluetooth status वो देख सकते हो उसका then यहाँ पर volte icon, volte के जो icons है काफी सरे difference है different type के तो देख पर हो मैंने एक set किया है HD वाला then यहाँ पर वो wifi का भी आप आपको icon style वगिरे मिल जाएगा तो वो भी आप चाहो तो change कर सकते हो then यहाँ पर roaming indicator है small mobile type icon है mic और camera वो जो privacy indicators होती है उनको disable enable कर सकते हो notification में ambient display का support है आपर देखने को मिलेगा kill app button का option मिल जाता है तो कुछ इस तरह हम kill कर सकता है किसी भी applications का notification force ली then यहाँ पर अगर नीचे चलूँ तो और भी काफी सार options है ठीक है तो यहाँ पर heads up का option देखने को मिलेगा re-thicker का option है यहाँ पर blink flashlight for incoming calls always रख सकते हो या फिर आपको job रखना है वो vibrate on connect, vibrate on disconnect call तो मिले जाएगा quick settings की बात करूँ तो यहाँ पर music tile track title यह एक चीज आपको कुछ additional थोड़ा different देखने को मिल जाएगी then यहाँ पर अगर नीचे चलेंगे तो काफी सारा customization है brightness slider वगेर है हाँ पर कुछ आपको देखने को मिल जाता है ठीक है तो यह दीखे मैंने कुछ इसको bottom पर रखा है तो थोड़ा अलग ही लग रहा है मुझे तो मुझे यह नहीं चाहिए bottom पर मुझे वही सही चाहिए जैसा था then यहाँ पर animation style वगेरा मिल जाएंगी vibrate on touch जो tile होता है वह all option जो आप use में ले सकते हो then यहाँ पर अगर बात करूँ lock screen shortcuts की तो यह disable ripple effect कर सकता है fingerprint यहाँ पर vibration fingerprint error vibration यह चीज़े देखने को मिल जाएंगी lock screen charging information को option है यहाँ पर temperature unit colors sorry celsius वगेरा जो है वो set कर पाऊगे और screen of animation CRT वगेरा तो यह दीखी कुछ इस तरह देखने को मिलता है सही लगता है reward CRT TV जा सही लगता है बिल्कुल then अगर बात करूँ अच्छे से work करी रही है आप चाहो तो उसको आराम से यूज में ले सकते हो ठीक है और ambient music ticker भी आपर मिलता है जो की काफी सही रहेगा मेरी ख्याल से then battery की बात करो तो यही पर आपको जो light वगेरा होता है do not disturb mode पे low battery पे वो blink light वगेरे मिलता है customization में आपको black theme वगेरा आप अच्छे हो ठीक है custom color जो है वो यूज में ले सकते हो आपको पसंद है कोई और color लगाना है तो वो आप यूज में ले सकते हो then body fonts बहुत सारे दियेगे हैं आपर बिलकुल भर के हैं then icon pack भर के हैं then wifi icon वो भी भर के हैं then यहाँ पे signal icon वो भी भर के हैं और यहाँ पे icon shape वो भ भर के भर के भर के हैं फूरे देन अगर बात करें यहाँ पर पल्स की तो navigate बार पल्स है quick setting पल्स है lock screen पल्स ठीक है तो यहाँ पर यहाँ पर पल्स related है पुरा और navigation बार बोलनो तो यहाँ पर आगर आपको पसंद नहीं तो उसको बंद कर दो ठीक है और जो layout वगर होते कुछ इस तरह है ठीक है wifi और internet के लिए separate tiles है यहाँ पर कुछ night light का जो टाइल है वो नहीं मिलेगा वो जो है आपको display के अंदर live display के अंदर जाके ही वहाँ से सेट करना पड़ेगा तो वह चीज मैंने जबी दिखाई थी आपको ठीक है और बात करें कुछ यहाँ पर volume panel से मतलब पता भी नहीं चल रहा है यह एक चीज यहाँ पर मैंने notice की है बात करें battery backup और charging के बारे में तो सबसे पहले मैं आपको battery uses एक बार चिक करवा देता हूं ठीक है तो यहाँ पर battery uses जो है वो normal uses है जैसे की YouTube वगरा मैंने काफी use किया है ठीक है तो यहाँ पर जो condition थी मे battery की तो charging की सोरी ठीक है चौदा सो फंदरा सो ग्यारा सो ऐसे मिलिया एम्पेरी की स्पीड से फोन चार्ज होता है बट याद रखें यहाँ पर फूरा device ठंडा रहना चाहिए तभी होगा ने तो बहुत स्लो चार्जिंग का issues में ठीक है ना और battery backup भी तभी मिलेगा जब इस इस तरह आपको अगर नहीं करते हो तो इस तरह देखने को मिलेगा ठीक है अगर इसको यूज में लोग है तो कुछ pixel तैप देखने को मिलेगा और यह चीज में ज्यादा इंट्रेस्टिंग लगे बैटरी चार्ज वार्निंग जब आपका चार्जिंग उस टाइम पे ठीक है न ब्लॉक सेंसर है आइडियल मैनेजर है यह चीज़े कुछ यहाँ पर देखने को मिल जाती है बात करें परफॉर्मेंस के बारे में तो सबसे पहले यहाँ पर जो हम एंटुटू बेंचमार्क स्कोर चेक करते हैं तो यह स्टॉक करनल का स्कोर है 3,89,144 और NG के कर स्कोर निकल का है 4,00,000 के ऊपर स्कोर है ठीक है मैंने इस करनल को क्यों फ्लैश किया वो आगे बताऊंगा ठीक है और बात करें यहाँ पर गीक पेंच फाय स्कोर की तो जो स्टॉक करनल है उस पर सिंगल कोर 509 मल्टी कोर 2153 है और अब बात करें NG के करनल की तो वो भी मैं आपको एक बार चिक करवा देता हूं तो यहाँ पर NG के करनल पर जो स्कोर निकल गया है वो है सिंगल कोर 501 मल्टी कोर 2091 ठीक है और अब अगर बात करें यहाँ पर CPU थ्रॉटलिंग की तो पहले स्टॉक करनल पर CPU थ्रॉटलिंग बताता हूं ठीक है 75% है स्टॉक करनल का CPU थ्रॉटलिंग और बात करें एंजी के की तो 89% है वाह अब बात करें गेमिंग पर्फॉर्मेंस के बारे में ठीक है तो यहाँ पर गेमिंग पर्फॉर्मेंस टॉक करनल पर होता है बट यहाँ पर जब आप मतलब स्लाइट करने जाओगे तो वहाँ पर अटक राएगे मतल मतलब क्या बुलो भी मैं वहाँ पर दिक्कत हो रही है खेलते साना है मतलब विल्गुल आपको स्मूथनेस फेल नहीं होगी उसमें ठीक है लेकिन अगर आप NGK का करनल टैस्ट करोगे ना तो स्लाइडिंग करते समय खाफी स्मूथनेस बेटर है आप पका बोर उसके साथ ज ओकी जैसे कंपलीट होगा उसके बाद बाद बैक आना इंस्टाल पे आना है सबसे पहले फर्म वेर को सिलेट करके उसको फ्लैश करते ना है तो मैं दिखा देता हूं रॉम तो यह रही रॉम सिलेट किया देन सिंप्ली स्वाइप किया फ्लैशिंग प्रोसेस जो है वह थोड़ा ओकी वीडियो को मैं थोड़ा सा फॉर्वड कर देता हूं काफी टाइम लग रहा है इसमें ओकी फ्लैशिंग कंप्लिट हो गया है सक्सेस्फुल अब क्या करना है हम चलना है बैक वाइप प्याना है फॉर्मेट डिटा प्याना है यहां पर लिखना है वाइए एस दिन राइट बेटन पर टिक करेंगे फॉर्मेट डेटा होगा दिन रिबूट सिस्टम हम कर सकते हैं अगर इंक्रिप्टेड यूजर हो तो फॉर्मेट डेटा पका करो अदरवाइस आपका फोन भूट नहीं करेगा ठीक है अगर आप डिक्रिप्टेड यूजर हो तो यह और इच्छा हो रहे होंगी तो शेर भी कर देना तो बस आज के लिए इतना ही अगले वीडियो मिलते हैं लव यू दोस्तों गुडबाई टेक केर